हेलो दोस्तों, welcome to OnlyIAS। Date है आज की 16 March 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim Booster News डिस्कशन के अंदर। देखो, मैं एक्चुअल में सोच रहा था कि जैसे प्रीलिम्स नज़दीक आ रहा है तो जो एक साल के अंदर ना पिछले जो भी प्लेसेस इन न्यूज़ थी मैं आपके साथ वो यही डिस्कस कर लूँगा। आप बताइएगा इसके रिगार्डिंग अपना ओपिनियन, क्योंकि देखो प्लेसेस इन न्यूज़ ना हर साल 2 से 3 क्वेश्चन आते हैं, तो कहीं ना कहीं वो सारे यहीं से कवर हो जाएंगे। आप क्या इस बारे में सोचते हो मुझे ज़रूर बताना, फिर कल से हम अकॉर्डिंगली उस हिसाब से अलाइन कर लेंगे ताकि इंश्योर किया जा पाए कि सारे प्लेसेस इन न्यूज़ आपके कवर हो जाएं। आप यहाँ पर आज की न्यूज़पेपर को देख सकते हो। एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे न्यूज़ है रिगार्डिंग ट्रेड डेफिसिट। यहाँ पर आप पढ़ सकते हो The Hindu की news, exports fall 8.8%, trade deficit shrinks over 7%। देखो, आप जानते हो कि हर कंट्री दूसरी कंट्री के साथ कुछ ना कुछ ट्रेड करती है, बिल्कुल ठीक है ना। तो मान लीजिए कि एक कंट्री है और ये कंट्री भी है, तो इंडिया मान लो यहाँ से कुछ चीज़ें इंपोर्ट करता होगा या एक्सपोर्ट करता है और वापस से कुछ चीज़ें उसके पास इंपोर्ट आती हैं। तो इंडिया के जो एक्सपोर्ट्स है ना, जो दूसरी कंट्री के अंदर हम गुड्स भेज रहे हैं, ठीक है, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ मर्चेंडाइज की, तो वो जो वो है एक्सपोर्ट्स, उसमें एक कमी देखने को मिली है कि दूसरी कंट्रीज को हम कम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, but at the same time हम इंपोर्ट भी कम कर रहे हैं कि दूसरी कंट्री से सामान मंगवा भी कम रहे हैं। तो दोनों में हमें ओवरऑल श्रिंकेज नजर आई है, एक्सपोर्ट के अंदर भी इंपोर्ट के अंदर भी, ठीक है, आयात निर्यात दोनों में कमी देखने को मिली है। तो ओवरऑल हमारा जो डेफिसिट था ना वो कम हो गया है 7%। देखो ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि देखो ये देखो इंपोर्ट्स, इंपोर्ट्स पिछले साल हमारे कितने थे, मतलब इसी टाइम के ऊपर जो फरवरी 2022 के टाइम 55.9 बिलियन डॉलर, अब क्या हो गए हैं 51 बिलियन डॉलर के आसपास। तो 4 बिलियन डॉलर यहाँ से श्रिंक हुआ और यहाँ पर भी नियरली 3 बिलियन डॉलर का श्रिंक हुआ। तो ओवरऑल हमारा जो डेफिसिट था ना उसमें कमी हमें देखने को मिली है। तो ये थोड़ा अच्छी खबर भी है कि ट्रेड डेफिसिट कम हुआ है, पर खराब खबर भी है कि हमारे एक्सपोर्ट्स में कमी आ रही है। तो दोनों चीज़ों का आप इस तरह से कहीं ना कहीं विश्लेषण देख सकते हो। एक्सपोर्ट इस वजह से भी कम हुआ है कि जैसे मान लो हम यूएस में कोई चीज़ एक्सपोर्ट करते हैं तो यूएस में खुद सिचुएशन काफ़ी ख़राब है, ठीक है, वहाँ पे ऊपर भी मतलब वहाँ की Economy बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही। तो जब यूएस या बाकी कंट्रीज़ के अंदर डिमांड नहीं होगी तो हम एक्सपोर्ट कैसे करेंगे वहाँ पे। तो इस तरह के इश्यूज यहाँ पे हमें देखने को मिल जाते हैं। सिमिलरली आप देख सकते हो Indian Express और हिंदू के अंदर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ और है, that is regarding to governor, ठीक है। तो मेंस के लिए इंस्पेक्टर ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका गवर्नर का। पर यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, सुप्रीम कोर्ट का ये मानना है कि देखो गवर्नर का रोल पिछले कुछ टाइम्स के अंदर काफ़ी चेंज हो गया है। पहले क्या है, गवर्नर को ना एक प्रॉपर वे में रिस्पॉन्ड करना चाहिए, पर यहाँ पर इन्होंने बात करी है महाराष्ट्र के अंदर, जहाँ पर अभी आपने देखने को मिला था ना शिवसेना वाला, ठीक है, जहाँ पर शिवसेना दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसा मानना है सुप्रीम कोर्ट का कि गवर्नर ने यहाँ पर फ्लोर टेस्ट जो बुलवाया ना वो थोड़ा सा अजीब था, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर इन्होंने सिर्फ इस बेसिस के ऊपर फ्लोर टेस्ट मंगवा लिया कि थ्रेट्स आ रहे थे कुछ एम एल एस को, किसी को डिसेंट आ रहा था, इस तरह की चीज़ें, ये सारी चीज़ें ग्राउंड नहीं हो सकते फ्लोर टेस्ट मंगवाने के। तो कहने का मीनिंग क्या है, गवर्नर का रोल फिर से क्वेश्चन में है, तो आप अपने मेंस के लिए इस चीज़ को रेडी रखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, सेवनटीन्थ ऑफ मार्च को शाम छः बजे आप शिवम सर के साथ डिस्कशन कर सकते हो कि क्या पहली बार में यूपीएससी सीएससी क्रैक करना क्या पॉसिबल है या वेदर इट इज इम्पॉसिबल। तो जो भी आपके डाउट्स होंगे सर आपके साथ डिस्कस कर लेंगे और बहुत ही अच्छे इंसाइटफुल आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो आप इस जूम सेशन को ज्वाइन कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में अपना इसका लिंक दे दूंगा, तो मेक श्योर आप उसको ज्वाइन कीजिए। साथ में ही आप जानते हो हमारा जो एनसेट का टेस्ट है वो नाइनटीन्थ ऑफ मार्च को होने वाला है, ठीक है, सुबह नौ बजे से लेकर शाम के सात बजे तक। तो मेक श्योर कि आपने इसके अंदर रजिस्टर कर लिया है, क्योंकि यहाँ पर नाइन्टी परसेंट स्कॉलरशिप है, प्लस इसके साथ ही साथ बहुत ही एक्साइटिंग यहाँ पे आपको सरप्राइजेज और भी यहाँ पे डेफिनेटली आप सभी को मिलेंगे। तो आप इसके अंदर भी डेफिनेटली इनरोल कर लीजिए। टाइम याद रखिएगा नाइनटीन्थ मार्च 2023 को नौ बजे से शाम के सात बजे तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। कल मैंने आपको होमवर्क दिया था कुरिल आइलैंड के बारे में कि कौन सी कंट्रीज हैं इसके साथ लिंक्ड। तो देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे क्या, कुरिल आइलैंड्स। अब एक साइड यहाँ पे आपके वो देखने को मिल जाएगा जापान, और ऊपर वाली साइड है रशिया। रशिया के ना अगर मैं आपको थोड़ा बताऊं तो कमचाटका ये पेनिनसुला यहाँ देखने को मिलेगा। इन दोनों के बीच, यानी कि रशिया और जापान, इन दोनों के बीच यहाँ पर ये कुरिल आइलैंड्स हैं, ठीक है ना। ये पैसिफिक वाला, पैसिफिक ओशन आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो, वहां पर आपको ये देखने को मिल जाएंगे। अब ये ना दोनों के बीच में बहुत ही मेजर डिस्प्यूट चला आ रहा है, और ये डिस्प्यूट अभी नहीं है कि पाँच साल हो गए, सात साल हो गए, नहीं, ये दो सौ साल पुराना लगभग डिस्प्यूट है। आप नोटिस कर सकते हो कि जो रशिया है ना वो धीरे धीरे एक्सपेंड करता जा रहा है, करता जा रहा है। उधर भी मतलब यूक्रेन वाली साइड भी उसने काफ़ी एक्सपेंड किया है। तो यहाँ पर फार ईस्ट की साइड जैसे जैसे रशिया ने एक्सपेंड किया सेवनटीन सेंचुरी से ही, तो बहुत सारे कंट्रीज उसके साथ में अंदर आते गए, बहुत सारे आइलैंड उसके अंतर्गत आते गए। तो कुरिल आइलैंड भी उसी डायरेक्शन में वो एक कदम था। और कुरिल आइलैंड जो है ना एक बड़ा ही स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। सर क्यों स्ट्रेटेजिक लोकेशन है? क्योंकि देखो अगर जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की जो मिलिट्री है, ठीक है, बेसिकली आप मिलिट्री छोड़ो, जो यूएस पावर की मैं बात कर रहा हूँ, अगर यूएस पावर को चेक में रखना है पैसिफिक ओशन के अंदर, तो वहां पर कुरिल आइलैंड एक स्ट्रेटेजिक एडवांटेज दे सकते हैं रशिया को। इस वजह से रशिया के लिए कुरिल आइलैंड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो आपको ध्यान का रखना है कि जो कुरिल आइलैंड है वो एक डिस्प्यूट है बिटवीन रशिया एंड जापान। तो ये इसकी लोकेशन आप अच्छे से ध्यान में रखिएगा। अब कल के लिए सर क्या होमवर्क होगा? कल के लिए मैं जानना चाहता हूँ वन कंट्री टू सिस्टम, ये किस चीज़ के साथ लिंक्ड है? वन कंट्री टू सिस्टम कौन सी कंट्री की बात हो रही है, कौन से दो सिस्टम्स की बात हो रही है, और कौन से ऐसी एरियाज हैं जो इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। इन की एक बार आप मैपिंग करने की कोशिश कीजिएगा। ये क्वेश्चन भी हम सॉल्व करेंगे, प्लस साथ साथ इसकी थोड़ी मैपिंग भी हम अच्छे से देखेंगे, राइट। चलते हैं आगे। कल देखो हमने कट्टू नायकन ट्राइब के बारे में थोड़ा जिक्र किया था और मैंने आपको कुछ होमवर्क दिया था। होमवर्क क्या था? पीवीटीजीज के बारे में, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के बारे में मैंने आपको पढ़ने के लिए बोला था कि क्या क्या चीज़ें होती हैं, कौन होते हैं इसके अंदर, ये सारी चीज़ें। देखो मैं थोड़ा सा आपको समझाता हूँ। आप ट्राइब्स के बारे में तो जानते होंगे, बिल्कुल। अब ट्राइब्स के अंदर भी ना कुछ ऐसी ट्राइब्स हमें देखने को मिल जाती हैं जो काफ़ी बैकवर्ड होती हैं। मैं आपको समझाता हूँ। दरअसल में ना पीवीटीजीज के चार फीचर हमें देखने को मिलते हैं। पहला फीचर है कि इनका जो टेक्नोलॉजी है वो प्री एग्रीकल्चर होना चाहिए। तो कहने का मीनिंग क्या, pre agricultural level of technology. साथ में इनकी जो लिटरेसी होनी चाहिए उसका काफ़ी, वो काफ़ी कम लेवल पे होती है, लो लेवल ऑफ लिटरेसी। साथ में ही इकोनॉमिकली काफ़ी ये बैकवर्ड होते हैं, ठीक है सर। एंड लास्टली इनकी जो पॉपुलेशन होती है ना, या तो वो स्टैगनेंट होती है, मतलब उतनी ही होती है जितनी है, मतलब बढ़ नहीं रही होती, या फिर डिक्लाइन कर रही होती है, उसमें कमी देखने को मिली होती है। तो चार पैरामीटर्स क्या बने पीवीटीजी के, pre agriculture level of technology, second is literacy level is low, तीसरा economically backward, and last fourth is population is stagnant और डिक्लाइनिंग। तो अगर यहाँ पर इस तरह के ग्रुप्स को हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स, ये सेंटर के द्वारा एक तरह से रिकॉग्नाइज किया जाता है इन शेड्यूल्ड ट्राइब्स के अंतर्गत। दरअसल में हुआ क्या था, एक ढेबार कमीशन था, उसके द्वारा उसने एक रिपोर्ट बनाई थी, उसके बेस पे हमने इसको कॉन्स्टिट्यूट किया था। अब इंडिया में ना हमें टोटल 75 पीवीटीजीज देखने को मिल जाएंगे। ये आप सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया इसका, ठीक है। 75 पीवीटीजीज देखने को मिल जाएंगे जिनको कैटेगराइज किया गया है एमएचए के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा। ऑल्दो जो इसकी नोडल मिनिस्ट्री है जो इसके साथ डील करती है अलग अलग स्कीम्स के रिगार्डिंग, वो मोटा है, that is ministry of tribal affairs. तो इस तरह से इनमें देखा जाता है। अभी क्या है 75 जैसे मैंने आपको बताया, तो इसमें से मैक्सिमम जो पीवीटीजीज हैं वो हमें ओडिशा स्टेट के अंदर देखने को मिल जाएंगी। एंड टोटल 18 स्टेट्स प्लस एक यूटी, यूटी कौन सी सर, अंडमान एंड निकोबार, वहां पर आपको ये पीवीटीजीज देखने को मिल जाएंगे। So this is how the PVTGs work. I hope आप समझ पाए होंगे। पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स, इनको और ज्यादा हमें बेनिफिट देने की जरूरत है, तो इस वजह से इनको हमने अलग से क्लासिफिकेशन यहाँ पे करी हुई है। अब जब कल हम डिस्कस कर रहे थे कट्टू नायकन ट्राइब के बारे में, तो मैंने आपको बताया था कि ये भी वन ऑफ द पीवीटीजीज है, ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखना। तो ऑस्कर का जब हमने डिस्कशन किया था ना, तो उसमें हमने आपको डिस्कस भी किया था। थोड़ा अगर आप इसको और जानना चाहो तो यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हो तमिलनाडु हो गया, केरला, बेसिकली जो नीलगिरीज और उसका आसपास का रीजन है ना, वहां पर आपको ये पर्टिकुलर कम्युनिटी देखने को मिल जाएंगी। और इस पर्टिकुलर कम्युनिटी ये इसीलिए मेजरली फेमस है कि एलिफेंट्स के लिए, एलिफेंट्स के ध्यान रखने के लिए इसमें अपने आप को पूरी तरह से डिवोट किया हुआ है, ठीक है। And they are one of the earliest known inhabitants of Western Ghats. वहां पर पाए जाने मतलब देखने वाले सबसे अर्लीएस्ट नोन इनहेबिटेंट, वहां पर रहने वाले लोगों में से सबसे पहले में से एक थे ये, ठीक है। इसके साथ में ही वाइल्ड हनी हो गया, ठीक है ना, वैक्स हो गया, इस तरह की चीजें ये कलेक्ट करते हैं, उनको गैदर करते हैं। इसके साथ में ही इनको कटु नायकर या फिर जैनु क्रोम्बास करके भी जाना जाता है। पीबीटी जिसके अंदर में से एक है, ये मैंने आपको बता ही दिया था, राइट। एक इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पर मोनोगैमी जनरली प्रैक्टिस करी जाती है। सर मोनोगैमी का क्या मतलब? देखो बहुत सारी ट्राइब्स में क्या होता है, एक इंडिविजुअल की शादी दो लोग तीन लोग ऐसे लोगों से हो जाती है, उसको बोलते हैं हम पॉलीगैमी। पर यहाँ पर क्या है ना, मोनोगैमी प्रैक्टिस कर जाती है कि आप बस एक ही पर्सन से शादी करोगे एक टाइम के ऊपर, ऐसा नहीं है कि दो वाइफ्स हैं तीन वाइफ्स हैं, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मोनोगैमी यहाँ पे प्रैक्टिस करी जाती है। और इनका रिलीजन कौन सा है, हिंदुइज्म देखने को मिल जाता है। इनके जो मेन डेटी है that is Lord Shiva and Nayakar, जिनको under the name of Bhairav होते हैं, ठीक है। और ये एनिमल्स को वर्शिप करते हैं, बर्ड्स, ट्रीज, इन सभी को, और साथ साथ स्नेक्स को भी ये वर्शिप करते हैं, साथ में हिंदू जो डिटीज हो गया, ठीक है। देखा ना एलिफेंट्स के साथ कितना इनको प्यार है, तो वो उससे ही कहीं ना कहीं देखने को हमें मिल जाता है। अब यहाँ पर एक एलिफेंट कैंप की बात हुई है, थेप्पाकडू एलिफेंट कैंप, ये आपको देखने को मिलेगा तमिलनाडु के मुदुमलाई नेशनल पार्क के अंदर। ये एस्टेब्लिश हुआ था 1917 के अंदर ब्रिटिशर्स के द्वारा, and it is the oldest camp in Asia, ठीक है। और जो रिवर मोयार है उसके बैंक्स पे हमें देखने को मिलेगा। एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर और है कि यहाँ पर ना एलिफेंट्स को कुमकी एलिफेंट्स के अंदर कन्वर्ट किया जाता है। ये कुमकी वर्ड थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो कुमकी वर्ड समझ लेते हैं। देखो, एक तो होता है एलिफेंट, चलो एक होता है एलिफेंट को हमने थोड़ा ट्रेन कर दिया, ठीक है, उसको हमने कैप्टिव कर दिया, कैप एशियन एलिफेंट जैसे मान लो, ताकि वो अलग अलग कामों के लिए यूज किया जा पाए। कई बार ऐसा भी तो हो सकता है कि हमने एलिफेंट की वजह से किसी और को रेस्क्यू करना हो या कुछ मेडिकल ट्रीटमेंट देनी हो किसी और को, ठीक है ना। तो इस तरह की चीज़ों के लिए हमने क्या कर दिया, कुमकी एक तरह की टर्म हो जाती है जो कि हम ट्रेनिंग के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। एलिफेंट्स को यहाँ पे ट्रेन किया जाता है, तो इस तरह से इसको बोलते हैं कुमकी एलिफेंट्स। तो ट्रेनिंग के साथ इस वर्ड को ना ध्यान में रखना, कई बार हो सकता है हमें फीमेल एलिफेंट्स को भी हम ट्रेन करते हो, ठीक है। तो अलग अलग पर्पसेस के लिए उनको ट्रेन किया जाता है, तो उनको बोलते हैं कुमकी। आगे बात समझ में, ठीक है। अब 2019 के यूपीएससी प्रीलिम्स के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था regarding particularly vulnerable tribal groups. एक बार ट्राई करना है इसको, ठीक है। वेरी इजी क्वेश्चन है, अगर अच्छे से सुना है तो आराम से कर लोगे। और इसके बारे में थोड़ा सा ना मैंने आपको इंसाइट भी दूंगा कल, क्योंकि कैसे ऑप्शंस कैसे बनते हैं, तो that will also help you in reaching closer to your answer. एक कल जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया था scheduled tribe and other forest developer act 2006 के अंतर्गत, तो किसके पास अथॉरिटी है कि वो प्रोसेस को इनिशिएट करे ताकि देख पाए कि इंडिविजुअल और कम्युनिटी राइट कैसे दिए जाए रहे हैं। देखो बहुत ही सिंपल है, कल डायरेक्टली मैंने आपको क्लास में ही पढ़ाया था। द आंसर इज ग्राम सभा। तो ग्राम सभा ये चीज़ की अथॉरिटी होती है ग्राम सभा के पास कि वो प्रोसेस को इनिशिएट करें। इजी क्वेश्चन था, एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। रीजन क्या है, क्योंकि कल एग्जैक्ट यही चीज़ हमने पढ़ी थी, ठीक है ना। तो कल मैं कल वाले लेक्चर में अच्छे से मैं बता चुका हूँ इस चीज़ को। आगे चलते हैं, एनएसएसओ के बारे में पढ़ देते हैं। देखो दरअसल में पहली चीज़ तो ये समझो, ये एनएसएसओ पुराना नाम था, अब नया नाम क्या है, एनएसओ। होता क्या था ना, पहले दो होते थे हमारे पास, एक एनएसएसओ था, एक था हमारे पास सीएसओ। इनको कंबाइन कर दिया, सॉरी एनएसओ नहीं, अब अब नाम आ, हाँ अब इसका नाम क्या बन चुका है, एनएसओ बन गया है। तो इस तरह से दोनों को हमने कंबाइन कर दिया, National Sample Survey Office और साथ ही साथ सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, इन दोनों को मर्ज कर दिया है। अब है हमारे पास एनएसओ।
तो एनएसओ के द्वारा ना अभी एक सर्वे कंडक्ट किया गया है। ये सर्वे क्या है? मल्टीपल इंडिकेटर सर्वे। मतलब क्या कि अलग अलग इंडिकेटर्स यहाँ पे देखने को मिले हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये कुछ ना हाईलाइट्स है सर्वे के जो कहीं ना कहीं आपके यूज हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर ऐसा देखा गया इस सर्वे के अंदर कि साउथ इंडिया के अंदर ऐसे लोग ज़्यादा हैं, मतलब यंग मैन और यंग वुमेन, जिनको कोडिंग आती है एज कंपेयर टू बाकी पार्ट्स, ठीक है। तो मतलब सदर्न इंडिया काफ़ी अच्छा कर रहा है, कोडिंग हो गया, स्पेशलाइज्ड लैंग्वेजेस के अंदर जिनको कंप्यूटर प्रोग्राम लिखने आते हैं as compare to other parts. साथ में ही ना इसमें मल्टीपल इंडिकेटर के अंदर एसडीजी की बात करी गई है। आप जानते हो ना सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हमें 2030 तक अचीव करने हैं, तो क्या हम उस डायरेक्शन में सही लेवल पे जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, सही डायरेक्शन है या नहीं है। तो ये सर्वे वहां पर हमें हेल्प कर रहा है कि कहाँ तक पहुंच के कितनी प्रोग्रेस हम कर चुके हैं एंड कितनी प्रोग्रेस करनी हमें बाकी है। इसके साथ में ही अगर आप देखोगे केरला के अंदर नियरली 10% को प्रोग्रामिंग आती है, जो कि इंडिया में हाईएस्ट है। और जो सबसे नीचे वाली स्टेट्स हैं यहाँ पर वो आपको देखने को मिलेगी बिहार, छत्तीसगढ़, असम और मेघालय। यहाँ पर कोडिंग हो गया, इस प्रोग्रामिंग हो गया, ये सारी चीज़ें काफ़ी कम देखने को मिली हैं। अब आप नोटिस करोगे, आप जानते भी हो, अर्बन एरिया में ज़्यादा लोगों को कोडिंग आती है as compare to rural India, ठीक है, पाँच परसेंट अर्बन के अंदर एंड वन पॉइंट थ्री परसेंट कहीं ना कहीं रूरल इंडिया के अंदर। तो यहाँ पर इस तरह से देखा गया और यहाँ पर प्रोग्रामिंग स्किल्स को ना अलग अलग तरह से देखा गया, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हो सकता है कि आपको एक जगह से कॉपी करनी है फाइल किसी दूसरे फोल्डर के अंदर, तो ये भी एक प्रोग्रामिंग स्किल है, पर ये बिल्कुल ही लेवल बेसिक लेवल का है, ठीक है। कंट्रोल सी कंट्रोल वी करके आप कर लेते हो या मूव कर लेते हो उसको। एंड लास्टली लास्ट लेवल क्या है कि आप कंप्यूटर प्रोग्राम लिखना जानते हो, ठीक है ना, आपको सी, सी प्लस प्लस, जावा इस तरह की चीज़ें आती हैं। तो इस तरह से यहाँ पे हमें लेवल्स देखने को मिले हैं, टोटल नाइन लेवल्स इसके द्वारा उस हिसाब से क्लासिफिकेशन करी गई है। थोड़ा अगर एनएसओ के द्वारा देखना चाहो तो मैंने ऐसा आपको बताया कि मर्ज किया गया एनएसएसओ और सीएसओ को, एनएसओ फॉर्म हो गया। 2019 में ये चीज़ हुई थी। ये क्या है, स्टेटिस्टिक विंग है, जो मोस्पी है ना, ministry of statistic and programme implementation, उसकी स्टेटिस्टिक विंग हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। काम क्या था, अलग अलग सर्विस जो हम कंडक्ट कराते हैं ना अलग अलग लेवल के ऊपर, वो एनएसएसओ के द्वारा करे जाते हैं। इसकी चार डिवीजन हैं, survey design and research division, field operation division, data processing division and coordination and publication division. तो ये टोटल चार डिवीजन एनएसएसओ की हमें देखने को मिल जाती हैं। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is Noida international airport. अभी नोएडा एयरपोर्ट के जो फ्लाइट्स है ना वो 2024 से स्टार्ट होने वाली हैं, ऐसा अभी बोला गया है। अब इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, क्योंकि देखो प्रधानमंत्री जी के द्वारा इसका फाउंडेशन ले किया गया था। आप जानते हो एक्चुअल में काफ़ी न्यूज़ बनी थी उस टाइम पर, जो जेवार है, जेवार के अंदर, ठीक है, जेवार इंटरनेशनल एयरपोर्ट, वहाँ पर गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश के अंदर इसको मतलब फाउंडेशन स्टोन रखा गया था हमारे प्रधानमंत्री जी के द्वारा, जो कि एशिया का लार्जेस्ट हमें एयरपोर्ट देखने को यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ पर क्या होगा, दुनिया का सबसे चौथा लार्जेस्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा एंड ये उत्तर प्रदेश का पांचवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट हमें यहाँ देखने को मिल गया जाएगा जेवार के अंदर। अब इसको ना एयरपोर्ट को कंस्ट्रक्ट किया जाएगा in an integrated multi modal cargo hub. Actual में ना यही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें थोड़ी समझनी है कि integrated multi modal cargo hub का मीनिंग क्या होता है। देखो पहले आप जानते हो मोड, मोड क्या होते हैं, अलग अलग मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, मतलब आप बाय रोड ट्रांसफर कर रहे हो, बाय शिप हो गया या फिर किसी इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर बात हो रही है मल्टी मॉडल कार्गो हब की। तो यहाँ पर ना हर चीज़ को हम क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लो कि हमें रोड टू रोड कनेक्टिविटी चाहिए तो वो कैसे हो पाएगी, तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे ट्रकिंग फैसिलिटीज अवेलेबल होंगी इस पर्टिकुलर एयरपोर्ट के ऊपर। एयर टू रोड मूवमेंट हो गया, ठीक है, इस तरह की रोड टू एयर मूवमेंट हो गया, इन सभी के लिए प्रॉपर ट्रकिंग फैसिलिटीज होंगी। प्लस साथ ही साथ यहाँ पर इस एयरपोर्ट के ऊपर हमारे पास टेम्परेचर कंट्रोल्ड मैनर के अंदर गुड्स को स्टोर करने की कैपेबिलिटीज होंगी। जैसे कुछ होते हैं ना कि पेरिशेबल आइटम्स होती हैं जो खराब हो जाती हैं, या फिर जो फार्मास्यूटिकल बेसिकली जो दवाइयाँ वगैरह होती हैं, फार्मेसी रिलेटेड आइटम्स होती हैं, वो भी तो खराब हो जाती हैं। तो यहाँ पर ना एयर साइड एक्सेस होगा चीज़ों का, ठीक है, अलग अलग चीज़ें टेम्परेचर कंट्रोल हम उनको कर पाएंगे, कुरियर शिपमेंट्स के लिए हमारे पास प्रॉपर फैसिलिटीज होंगी। साथ में ही हम यहाँ पर जो कार्गो का एक्सपीरियंस है ना वो बहुत ही अच्छा करने वाले हैं, जो सप्लाई चेन है उसको बहुत ही एफिशिएंट बनाने वाले हैं। तो इस तरह की चीज़ें, इतनी एडवांस चीज़ें ये पहली बार हो रही हैं इंडिया के अंदर, ठीक है। तो इस तरह से इसको कंस्ट्रक्ट किया है in an integrated multi modal cargo hub. I hope आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। तो इस चीज़ की इंपॉर्टेंस इस वजह से भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। साथ में ही ना ये इंडिया का पहला नेट जीरो एमिशन एयरपोर्ट होगा, ठीक है, कि जितना भी आप कहीं ना कहीं एमिट कर रहे हो उसको आप आ, उसको एलिमिनेट भी कर रहे हो, बेसिकली उसको रिमूव भी कर रहे हो, ताकि एनवायरनमेंट आपका बिल्कुल वैसा ही रहे। अब आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि सर इंडिया का क्या गोल है, किस ईयर तक हम नेट जीरो तक अचीव करना चाहते हैं, तो टारगेट ईयर आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब यहाँ पर इसको डेवलप किया गया है via Swiss company Zurich international airport. पर ध्यान रखना टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड का भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट काम है, क्योंकि ईपीसी के regarding, engineering procurement and construction के रिगार्डिंग भी दो कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड को भी देखने को मिले हैं। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, दैट इज Parakeets. अब पहली बात तो न्यूज़ में सुनो क्यों है, न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि जो असम का और वेस्टर्न असम का जो कोकराझार डिस्ट्रिक्ट है वहां पर कुछ एक यूट्यूबर को एक तरह से बुक किया गया है, क्योंकि उसने क्या किया था, उसने जो पैराकीट है ना, उसने पैराकीट को कैप्चर किया वाइल्ड से और उस तरह से फिर उसने सेल पे डाल दिया अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। अब देखो ये पैराकीट है क्या, ये एक तरह का तोता ही है, पैरेट की बात कर रहे हैं, पर एक्चुअल में है कि हमारे पास ना एक वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, हमने आपके साथ पहले भी डिस्कस किया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का। वहां पर ना इसको शेड्यूल 4 के अंदर डाला हुआ है।
और इसको अगर कोई बंदा पकड़ ले, कैप्चर कर ले, इसको अपने पास रखे या फिर इसको बेचे, तो वो एक पनिशेबल ऑफेंस है। और इसी वजह से ये जो पर्सन ने यही सेम चीज़ करी है और इस वजह से इसको यूट्यूबर को जो पर्सन था इसको बुक कर लिया गया है। थोड़ा अगर Parakeets को अगर हम और देखें तो ये सोशल बर्ड्स होते हैं जिनको बड़े बड़े फ्लॉक्स के अंदर, ठीक है, बड़े बड़े झुंड के अंदर जाना पसंद होता है। तो यहाँ पर टोटल 115 स्पीशीज ऑफ बर्ड यहाँ पे Parakeets के अंतर्गत आ जाती हैं, जो कि सीड ईटिंग पैरट्स होते हैं, ठीक है, सीड को खाते हैं। इनकी जो टेल होती है नीचे देख सकते हो, टेल काफी लंबी होती है, ठीक है। तो पैरेट की स्मॉल टू मिड साइज हमें स्पीशीज हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। सर कौन कौन से एरियाज में होते हैं? ये जनरली थोड़े वार्म एरियाज में देखने को मिलते हैं, थोड़े वार्म रीजन्स के अंदर। इंडिया हो गया, श्रीलंका हो गया, ऑस्ट्रेलिया, वहां पर काफी भारी, भारी मात्रा में देखने को मिल जाएंगे। पैसिफिक आइलैंड हो गया, South East Asia, tropical America, तो जहां पर भी थोड़े वार्म रीजन्स होंगे ना, तो वर्ल्ड वाइड वहां पर हमें ये देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो, तो टोटल हमारे पास, अ, 11 Parakeets स्पीशीज हैं इंडिया के अंदर। जैसे for example vernal hanging parrot हो गया, रोज रिंग पैरेट हो गया, ठीक है, प्लम हेडेड Parakeets हो गया, मालाबार Parakeets हो गया। इस तरह से टोटल हमारे पास 11 नेटिव Parakeets स्पीशीज देखने को मिल जाती हैं। और ध्यान रखना कौन सा शेड्यूल के अंतर्गत है, schedule 4 of wild life protection act, जिस वजह से इस पर्सन को यहाँ पे बुक किया गया है। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, India-Bhutan Satellite. तो जो ग्राउंड स्टेशन है ना India-Bhutan Satellite का, जिसको थिम्पू के अंदर, ठीक है, बिल्ड किया गया है, उसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया। थिम्पू कहाँ पर है? भूटान के अंदर ही है, ठीक है। तो उसका ग्राउंड स्टेशन अभी रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया। अब यहाँ पर इसको ना एक और नाम से भी जाना जाता है, ये नाम भी आप ध्यान में रखना, I N S two B. इसकी फुल form क्या है? आई से ISRO nano satellite 2 for Bhutan, ठीक है। I repeat, ISRO nano satellite 2 for Bhutan. तो नाम से ही क्लियर है कि भूटान के लिए सैटेलाइट है और हमारी तरफ से आप जानते हो इसरो ही सबसे बड़ा है, ठीक है। तो ISRO nano satellite 2 for Bhutan, इसको लॉन्च किया गया है as a payload on ISRO का जो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है उस रॉकेट से 26 नवंबर को यहाँ पे लॉन्च किया गया था। अब यहाँ पर दोनों कंट्री से, इंडिया से भी भूटान से भी, उनके साइंटिस्ट ने बनाया है। अब यहाँ पर इसके ना दो पेलोड्स हैं, समझाने की कोशिश करता हूँ। एक है nano M X multi spectral optical imager. खुद सोचो नाम क्या है इसका, ऑप्टिकल इमेजर। क्या पर्पस के लिए यूज होता होगा? ये एक तरह की ना हाई रेजोल्यूशन इमेजेस बताएगा, ठीक है। ऑप्टिकल इमेजिंग क्या मीनिंग क्या होता है? यही तो होता है कि एक तरह की बड़ी अच्छी हाई रेजोल्यूशन इमेजेस ये देगा ताकि भूटान अपने नेचुरल रिसोर्सेज को अच्छे से मैनेज कर पाए। और इसको डेवलप किसने किया है? इंडिया के स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के द्वारा। और जो दूसरा पार्ट है सैटेलाइट का, दूसरा पेलोड है, that is automatic packet reporting system repeater. अब यहाँ पर थोड़ी जो बात हो रही है ना, वो बात हो रही है रिपोर्टिंग के रिगार्डिंग या फिर रिपोर्टिंग सिस्टम के रिगार्डिंग। तो जो भी कुछ रियल टाइम इंफॉर्मेशन होगा वो यहाँ पर देने की यहाँ पे कोशिश करेगा। आई बात समझ में? तो इसको डेवलप किया गया किसके द्वारा? एक भूटान का पोर्शन है, that is D I T T, that is department of information technology and telecom. और इंडिया की तरफ से कौन है? ISRO U R Rao satellite centre. तो दोनों मिलकर यहाँ पे ये चीज कर रहे हैं। तो इस तरह से India-Bhutan Satellite अच्छे से वर्क कर रही है, राइट। तो ये थे कुछ आज के क्वेश्चन जो हमें डिस्कस करने थे, मतलब आज के टॉपिक्स जो हमें डिस्कस करने थे। एक मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना जो भी क्वेश्चन मैंने पूछे हैं, प्लस साथ ही साथ कि अगर हम कल से अकॉर्डिंगली जो पिछले एक साल में जो भी प्लेसेस न्यूज़ रही हैं उनको हम अच्छे से कवर कर लेंगे ताकि प्रीलिम्स हो। तो इसका आपके रिगार्डिंग क्या सजेशन है, आपका क्या सजेशन है, उसको हम देख लेंगे अकॉर्डिंगली। ये पांच True/False दे रहा हूँ, इनका मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर बताना कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल जो पांच क्वेश्चन दिए थे उनका एक बार मैं क्विकली आपको आंसर बता देता हूँ। पहला है सिप्री रिपोर्ट, क्या इसने फ्रांस को बिगेस्ट आर्म एक्सपोर्टर की तरह रिकॉग्नाइज किया है? देखो थोड़ी सी ना स्टेटमेंट एक्चुअल में इनकम्प्लीट है, मैं थोड़ा सा आपको क्लियर कर देता हूँ। अगर ये बात होती इंडिया के रिस्पेक्ट से कि क्या इंडिया के लिए सबसे बड़ा आर्म एक्सपोर्टर है, तो आंसर होता रशिया, ठीक है। अगर मैंने आपको बताया था ना 45% इंडिया में जो इंपोर्ट होता है वो रशिया ही करता है। रशिया पहले नंबर पे है, दूसरे पे फ्रांस है, तीसरे पे यूएसए है इन टर्म्स ऑफ इंडिया के इंपोर्ट के कॉरस्पॉन्डिंग। तो वहां से भी स्टेटमेंट फॉल्स ही है। पर अगर आप ये पूछ रहे हो कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन है, तो वहां आंसर आएगा यूएसए। आई बात समझ में? वर्ल्ड का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है USA, followed by Russia, followed by France, followed by China. तो ये बात हुई है दुनिया में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट कौन करता है। अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो USA followed by Russia, followed by France, followed by China. पर अगर पूछे कि इंडिया में सबसे ज्यादा इंपोर्ट जो हम करवाते हैं वो कौन सी कंट्री से करवाते हैं, then answer will be Russia followed by France followed by USA. दूसरा क्वेश्चन, एकेडमी अवार्ड्स क्या 1927 में फाउंड हुए थे और 1929 में पहली बार हेल्ड हुए थे? सर ये बात बिल्कुल ट्रू है। तीसरा स्टेटमेंट, ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या क्लॉकवाइज फ्लो करते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर? नहीं सर, कल हमने इसे बहुत अच्छे डिटेल से समझा था कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर ही होते हैं काउंटर क्लॉकवाइज, वेयर सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर ही फ्लो करते हैं क्लॉकवाइज। और भी हमने इसकी कंडीशन देखी थी तो काफी हमने इसको डिटेल में पढ़ रखा है। चौथा statement, SDRF, state disaster response fund, क्या सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर 90% फंड कंट्रीब्यूट करता है एलोकेशन का, मतलब फॉर जनरल कैटेगरी स्टेट्स या यूटीज? ये भी दरअसल में फॉल्स है। क्यों फॉल्स है? क्योंकि जनरल कैटेगरी स्टेट्स के लिए नंबर होता है 75%। जब बात होती है स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स की, ठीक है ना, या यूटीज की, वहां पर ये नंबर होता है 90%। जनरल के लिए 75, स्पेशल के लिए 90%। तो इस वजह से स्टेटमेंट ये उल्टी चेंज कर दी गई है, स्टेटमेंट यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा। लास्ट, एफआरए एक्ट 2006 के यहाँ पे collect, use, dispose of MFP ये राइट्स दिए जाते हैं। द आंसर इज ट्रू, काफी डिटेल में इसको भी देखा था। तो इस तरह से ये पांचों क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा। इन पांचों का आंसर इसी तरह से आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे कौन सा ठीक है कौन सा गलत है, फिर कल हम उसको अकॉर्डिंगली अच्छे से डिस्कस कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल OnlyIAS Nothing Else पे जाके इसकी पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। आई होप आपको आज का सेशन अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.